ये चार तरह के organic fertilizer झटपट बनाएँ और अपने प्लांट को पिलाएँ। ये organic fertilizer है, आपको इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस और सल्फ़र सभी आपके ये चारों fertilizer मिल जाएँगे। आपके प्लांट को हेल्दी बनाएँगे, फ्लावरिंग के लिए भी तैयार करेंगे, झुलसने से बचाएँगे। हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सबसे चार ऐसे पावरफुल fertilizer खाद शेयर करने वाली हूँ दोस्तों, जिसे इस तपती गर्मी में आप अपने सभी पौधों को पिला देंगे तो आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, पौधे में फूल और कलियाँ भी आने लगेंगी। और सभी प्लांट के लिए है, ऑल टू प्लांट्स के लिए, चाहे वो इंडोर प्लांट हो, चाहे वो आउटडोर प्लांट हो, flowering plant, vegetable plant, fruiting plant, सभी के लिए बहुत ही अच्छा ये fertilizer है। तो ये चार पावरफुल fertilizer आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। झटपट बनाएँ और झटपट अपने प्लांट में डाल सकते हैं, झटपट अपने पौधे को पिला सकते हैं। जैसे कोई fertilizer हम बना करके कुछ दिनों के लिए रखते हैं तो यहाँ पर रखने की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत बनाइए, तुरंत अपने पौधे को दीजिए। आपके पौधे की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होगी और फ्लावरिंग के लिए भी बहुत जल्दी तैयार होगी। तो हम कोशिश करें इस समय गर्मी में कि हमें ऑर्गेनिक ही fertilizer यूज़ करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि organic fertilizer आप homemade fertilizer घर पर बना करके अपने सभी पौधों में डालिए, क्योंकि इस समय गर्मी तेज़ है दोस्तों, तो केमिकल युक्त खाद देने से आप अपने पौधे में बचें, क्योंकि केमिकल युक्त खाद तो पहले तो ग्रोथ बहुत अच्छे से करती है, फ्लावरिंग के लिए भी बहुत अच्छी तैयार करती है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जो मिट्टी उसकी है ख़राब होने लगती है। जब मिट्टी ख़राब होती है तो धीरे धीरे प्लांट भी ख़राब होने लगते हैं। तो कोशिश करिए organic fertilizer डालें, केमिकल युक्त fertilizer का यूज़ ना करें, क्योंकि इस समय मार्केट में केमिकल युक्त fertilizer ढेरों सारे मिल रहे हैं और थोड़े महंगे भी आते हैं। तो आप क्यों पैसे खर्च करें इसके लिए, जब आपको घर में ही homemade fertilizer मिल जा रहा है आपके पौधे के लिए। सभी मिल जा रहे हैं इसमें, जैसे नाइट्रोजन हो गया, पोटेशियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस और फास्फेट सभी आपके पौधे के लिए इसमें मिल जा रहे हैं, कैल्शियम। तो क्यों बाज़ार से हम ला करके ये ख़रीद करके डालें दोस्तों। तो हमें घर पर ही कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो हमारे घर में, किचन में मिल जाते हैं, जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा उपयोगी साबित होता है और प्लांट की ग्रोथ भी अच्छे से होती है, प्लांट में फ्लावरिंग भी अच्छे से होती है। और जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं तो उन्हें time to time calcium, potassium, phosphorus, nitrogen, magnesium सभी की ज़रूरत होती है। बिना इसके हमारे प्लांट फ्लावरिंग नहीं करते हैं, क्योंकि हम गमलों में प्लांट लगाते हैं तो गमले में थोड़ी मिट्टी रहती है, तो टाइम टू टाइम उसमें हमें कंपोस्ट देना पड़ता है। कंपोस्ट डालने के बाद इसमें अगर आप fertilizer कोई नहीं डालेंगे दोस्तों तो जो हमारे प्लांट है वो ना ही उनकी ग्रोथ होगी, ना ही उसमें फ्लावरिंग होगी, ना ही कलियाँ आएंगे और पत्तियाँ जो है वो लाइट ग्रीन भी होने लगेंगी, क्योंकि इस समय गर्मी है। गर्मी में हम ज़्यादा पानी यूज़ करते हैं, दोनों टाइम पौधे में डालते हैं, तो पानी ज़्यादा डालने की वजह से जो मिट्टी में तत्व होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, तो वो पानी के ज़रिए सारे बह जाते हैं, निकल जाते हैं, तो प्लांट की ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है, फ्लावरिंग भी कम करती है और जो प्लांट के जो पत्तियां हैं वो भी लाइट ग्रीन होने लगते हैं। तो ऐसे में आप कोशिश करिए कि आप लिक्विड fertilizer इसमें टाइम टू टाइम बना करके हफ्ते में, दस दिन में, पंद्रह दिन में डालते रहेंगे तो आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी और फ्लावरिंग भी बहुत ज़बरदस्त होगी। गुच्छों में भर भर के फूल आएंगे और फ्रूटिंग के लिए भी बहुत ही अच्छा ये fertilizer है। फ्रूटिंग प्लांट में भी डाल सकते हैं, चाहे वेजिटेबल प्लांट हो, चाहे इंडोर प्लांट में भी आप डाल सकते हैं। कुछ ऐसे मैं fertilizer बताऊंगी जो आपको आसानी से घर पर ही मिल जाएंगे, किचन से ही मिल जाएंगे, फ्री के मिल जाएंगे, कोई ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है इसमें, आप आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए कैसे बनाते हैं दोस्तों fertilizer. तो ये हमने चार ग्लास में पानी ले लिया है, सादा पानी है ये, और चारों ग्लास में पहले हमने बराबर बराबर पानी भर लिया है। और उसके बाद हम ताकि आपको तुरंत बना करके दिखाएं दोस्तों कि तुरंत आप झटपट ये fertilizer बना करके अपने सभी प्लांट में डाल सकते हैं। इसको रखने की ज़रूरत नहीं है, चाहे तो आप इसे रख भी सकते हैं। तो ये है दोस्तों केले के छिलके का पाउडर हमने बनाया है। तो ये एक चम्मच के करीब लेना है। इसमें vitamin A, C, potassium, calcium, sodium, magnesium भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं दोस्तों। तो इसे डालने से प्लांट में फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होती है। फ्लावरिंग लाने के लिए आप ये पोटेशियम युक्त खाद टाइम टू टाइम अगर अपने पौधे में डालते रहेंगे तो आपके पौधे में फ्लावरिंग बहुत अच्छी होगी। और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है। आप केले खाते हैं, केले के छिलकों को वेस्ट समझ करके फेंक देते हैं, लेकिन फेंकिए ना, इसको सुखा करके आप इसका पाउडर बना करके फिर उसके बाद अपने प्लांट में डाल सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर हम बनाते हैं जो बहुत ही अच्छा ये fertilizer है, हमारे प्लांट की ग्रोथ को भी बढ़ाता है और प्लांट में जो कीड़े हैं, मिट्टियों में जो लगे हैं फंगस, वो भी नष्ट हो जाएंगे इससे और प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होती है। तो ये है दोस्तों नीम की खली का पाउडर बना करके हमने लिया है। पाउडर जो होते हैं वो तुरंत घुल जाते हैं बहुत आसानी तरीके से और प्लांट में अपना जा कर के तुरंत वर्क करना शुरू कर देते हैं। तो इसमें भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो प्लांट की जो पोषक तत्व होती है सारी कमी को दूर करती है और इसमें बहुत ही अच्छा स्रोत भी है दोस्तों। इसमें मैग्नीशियम है, सल्फेट, नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर, बहुत सारे इसमें खनिज तत्व भी पाए जाते हैं जो पौधे की सेल को बढ़ाते हैं, बढ़ाने में बहुत ही मददगार करते हैं दोस्तों।
तो इसे आप ज़रूर महीने में एक बार नीम की खली का जो लिक्विड fertilizer आप ज़रूर बना करके अपने सभी पौधों में डालिए। इससे प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी और जो प्लांट में फंगस है मिट्टियों में वो भी नष्ट हो जाएंगे। तो उसके बाद दोस्तों ये है अंडे के छिलके, इसे आप फेंक देते हैं अंडे के छिलके, तो इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाए जाते हैं। फ्री का कैल्शियम आपको अपने पौधे में मिल जाएंगे। अगर पौधे की पत्तियां जो है मुड़ी मुड़ी सी आ रही हैं, लाइट ग्रीन हो रही है, तो कैल्शियम की कमी के कारण हो रही है, तो इसको डालने से प्लांट की जो पत्तियां हैं जो कर्ल हो रही हैं वो सीधी हो जाएंगी और कैल्शियम की कमी है तो वो भी पूरी हो जाएगी। इसके जगह पर आप चाहे तो चूने ले सकते हैं, दो चुटकी चूने ले लीजिए, उसका घोल बना सकते हैं। चाहे तो जो चौक आता है, चौक का पाउडर बना करके उसे आप घोल बना सकते हैं, अपने प्लांट में डाल सकते हैं, कैल्शियम की पूर्ति हो जाएगी आपके पौधे के लिए। तो उसके बाद दोस्तों ये है coffee powder. Coffee powder kitchen में सभी के मिल जाते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस आपको मिल जाएंगे। बहुत सारे गुण होते हैं इसमें। तो ये indoor plant, outdoor plant, flowering plant जो होते हैं, पौधे होते हैं, सभी के लिए बहुत ही अच्छा ये fertilizer है। नाइट्रोजन की कमी दूर होगी, पोटेशियम की कमी दूर होगी। फ्लावरिंग के लिए ज़बरदस्त ये चारों fertilizer है। आप झटपट इन्हें बना करके अपने सभी प्लांट में डाल सकते हैं। जो प्लांट में जिस भी कमी, तत्व की कमी है वो पूर्ति हो जाएगी। तो आप बहुत ही आसानी तरीके से फ्री में घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। Homemade organic fertilizer आप बनाइए और अपने सभी प्लांट को पिलाइए। गर्मी में इस समय तेज़ गर्मी है तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए organic fertilizer का ही यूज करिए आप। तो इसको देना कैसे है दोस्तों, तो चाहे तो आप इसे डाइल्यूट करके दे सकते हैं, चाहे तो आप इसे ऐसे ही प्लांट में थोड़ा-थोड़ा करके लेकिन देना है। अगर ऐसे दे रहे हैं, अगर डाइल्यूट कर रहे हैं तो जितना एक गिलास ये बनाए हैं आप ये fertilizer का पानी, तो इसको आपको पाँच गिलास और पानी लेना है, सादा पानी, उसमें मिला करके फिर उसके बाद अपने सभी प्लांट में डालना है। अगर ऐसे ही डाल रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी थोड़ी कम कर देनी है, क्योंकि ज़्यादा ओवरडोज हो जाएगा तो प्लांट को नुकसान भी करता है। तो ओवरडोज ज़्यादा अपने अपने प्लांट को नहीं देना है दोस्तों। अगर इसे आप डाइल्यूट कर लेंगे सादे पानी में तो अच्छा रहेगा। तो उससे जो उसके क्वांटिटी आप ज़्यादा दे सकते हैं, बीस बीस एम एल दे सकते हैं अपने सभी प्लांट में, सौ एम एल, पचास एम एल, जैसे आपका पॉट है उसी के हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो अगर ऐसे ही दे रहे हैं तो क्वांटिटी थोड़ी कम कर दीजिए, उसके बाद सादा पानी डाल दीजिए आप चाहे तो प्लांट के ऊपर। तो ऐसे ही आप सभी फ्लावरिंग प्लांट हो या इंडोर प्लांट हो या आउटडोर प्लांट हो, ये अपने सभी प्लांट में डाल सकते हैं। जो कॉफ़ी पाउडर पाउडर है उसी का लिक्विड fertilizer आप इंडोर प्लांट में डाल सकते हैं।
और जो हैं वो सारे आप आउटडोर प्लांट में सारे fertilizer डाल सकते हैं। तो आप ये फ्री में organic fertilizer बनाइए, अपने सभी प्लांट को पिलाइए। तो वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो चलते हैं दोस्तों, ओके बाय, हैप्पी gardening.